Hi, I'm Sushmita Banerjee. आज मैं आपको depression से छुटकारा पाने का उपाय बताऊंगी। Depression आजकल बहुत ही कॉमन हो गई है। हर कोई किसी ना किसी वजह से depression में चला जाता है और अपने आप का नुकसान करता है। तो इस चीज़ से निकलना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप या आपके आसपास का कोई depression में है तो इस video को पूरा देखिएगा, इससे आपकी थोड़ी मदद हो जाएगी। और दोस्तों, पिछली बार मैंने video बनाई थी कि आप अपनी और दूसरों के लाइफ में रोशनी कैसे फैला सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो अब जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, टॉक। सबसे पहले तो अकेले मत रहो। हर वक्त कोशिश करना कि आप किसी ना किसी के साथ रह सको। और आपके अंदर जो इतनी सारी बातें हैं, इतना दर्द है, उन्हें शेयर करो। अगर वो सारी दुख आप अपने अंदर ही रखोगे तो और भी ज़्यादा depression में चले जाओगे। इसलिए शेयर। और अगर कोई नहीं है शेयर करने के लिए तो मुझे कमेंट या ईमेल में मैसेज कर देना। I will talk. Number two, spend time with kids. बच्चे मन के सच्चे, यही चीज़ उन्हें दूसरों से अलग करती है। उनके अंदर कोई भेदभाव नहीं है, कोई झूठ, फरेब, धोखा नहीं है। इसलिए आप उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकते हो। इससे आपको अच्छा लगेगा और आपकी दुख हल्की हो जाएगी। Number three, love yourself. Self love is very very important. बहुत लोग इसलिए भी depression में चले जाते हैं क्योंकि वो खुद को दूसरों से कम मानते हैं। उन्हें लगता है उनसे कुछ नहीं होता और ज़िंदगी में वो कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो ऐसा मत सोचो। सब में कुछ ना कुछ कमियां होती है और खूबियां भी होती है, बस ढूंढने की ज़रूरत है। तुम बहुत इम्पोर्टेंट हो, तुम में बहुत कुछ है। ऐसे depression में जाके खुद को नीचे मत लाओ। तुम्हें बहुत कुछ करना है अपने लिए और देश के लिए।
Number four, positive vibes. अभी आपके आसपास नेगेटिविटी इतनी भर गई है कि आपको अपने आसपास पॉजिटिविटी ढूंढना होगा। जैसे जिससे बात करके आपको अच्छा लगता है, जो करना अच्छा लगता है, जहाँ जाने से खुशी मिलती है, जो सुनने से मन अच्छा हो जाता है, जहाँ से भी आपको पॉजिटिव वाइब मिलती है, वही जाओ, वही करो और वही सुनो और सारे नेगेटिविटी को हटा दो। Number five, counselling. अगर ये सब करने के बाद भी आप इससे नहीं निकल पा रहे हो तो लास्ट ऑप्शन is counselling. आप किसी काउंसलर से जाके बात कर सकते हो। आधा काम उनकी दवाई से होता है और आधा काम उनकी बातों से ही हो जाता है। दवाई हमारे अंदर चल रही कुछ हॉर्मोन्स को नियंत्रण करती है और बाकी काम आपको करना है, क्योंकि मेडिसिन से हम फिजिकली तो फिट होते हैं लेकिन मेंटली नहीं। अगर आप खुद से कोशिश नहीं करोगे ठीक होने के लिए तो भगवान या डॉक्टर भी नहीं ठीक कर पाएंगे। तो खुद से कोशिश करो और ठीक हो जाओ। अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट्स को फॉलो करने से आप depression से ज़रूर निकल सकते हो। अगर बुरा समय आता है तो अच्छा भी आता है। लोग गलत होते हैं तो सही भी होते हैं। आपसे कुछ नहीं होता तो कुछ और होता है। दुनिया को अलग नज़र से देखो, हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ है। सिचुएशन से भागना तो सबको आता है, पर आपको उसका सामना करना है और जीत के दिखाना है। अगर आपको आज की video अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। तब तक के लिए good bye and get rid of depression.